नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वन इंडिया देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। आईपीएल सीजन 2022 का मैच नंबर 21 आज Gujarat Titans और Sunrisers Hyderabad के बीच खेला जाएगा। आपको बता दें कि DY Patil Stadium में ये मुकाबला होगा और Gujarat Titans इस सीज़न की मात्र एक ऐसी टीम है जिसने अभी तक कोई भी मैच नहीं हारा है। इसके अलावा बात करें Sunrisers Hyderabad की, तो Sunrisers Hyderabad ने भी अपने पिछले मुकाबले में जीत दर्ज कर अपनी पहली जीत हासिल की है। Gujarat Titans इस वक्त छः अंकों के साथ पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर है। वहीं बात करें Sunrisers Hyderabad की, तो Sunrisers Hyderabad ने भी एक जीत हासिल करके पॉइंट्स टेबल में अपनी स्थिति को मजबूत करने का प्रयास कर आठवें नंबर पर अपनी जगह बनाई है। बहरहाल इस मुकाबले में Gujarat यही चाहेगा कि जीत करके टॉप पर अपनी नज़र बनाई जाए। इसके अलावा बातचीत करें कि इस मुकाबले में कौन से प्लेयर बड़े रिकॉर्ड बना सकते हैं, तो सबसे पहले Gujarat Titans के कप्तान Hardik Pandya अगर इस मैच में एक छक्का लगाते हैं तो वह आईपीएल में अपने 100 छक्के पूरे कर लेंगे। इसी के साथ साथ अगर Hardik Pandya दो कैच और लेते हैं तो वह टी ट्वेंटी क्रिकेट में 100 कैच लेने वाले खिलाड़ी बन जाएंगे और वहीं 50 विकेट आईपीएल में पूरे करने के लिए Hardik Pandya को 6 विकेट की दरकार है। इसके अलावा बात करें डेविड मिलर की, तो Gujarat के बल्लेबाज डेविड मिलर भी टी ट्वेंटी में अपने 350 छक्के पूरे करने के लिए केवल तीन छक्के दूर हैं। इसके अलावा बात करें टी ट्वेंटी क्रिकेट में 8000 रन पूरे करने के लिए उन्हें मात्र छिहत्तर रनों की ज़रूरत है और अगर आज उनका बल्ला चलता है तो वह भी यह रिकॉर्ड बना सकते हैं। वहीं Gujarat के स्पिनर राशिद खान भी आईपीएल में 100 विकेट पूरे कर सकते हैं और इसके लिए उन्हें दो विकेट की अभी ज़रूरत है। Sunrisers Hyderabad के कप्तान केन विलियमसन भी अपने आईपीएल में एक बड़े रिकॉर्ड को पा सकते हैं और अगर आज वह पैंसठ रन और बनाते हैं तो Kane WilliamSon ipl में 2000 रन पूरे करने वाले खिलाड़ी बन जाएंगे। इसके अलावा Nicholas Pooran जो कि Hyderabad के खिलाड़ी हैं, वो भी टी ट्वेंटी क्रिकेट में 300 छक्के पूरे करने के लिए केवल तीन छक्के और दूर हैं। अगर वह भी आज तीन छक्के लगाते हैं तो वह भी बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लेंगे। बहरहाल कौन-कौन इस मैच में रिकॉर्ड बनाएगा ये तो देखने वाली बात होगी। आप क्या कुछ सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।